सूजी और सेवई से बना उपमा तो हम कई बार बनाते रहते हैं, लेकिन आज हम इन दोनों को मिलाकर एक नए तरीके का नाश्ता बनाएंगे जो सब्जियों से भी भरपूर होगा। तो यदि आपके घर में कोई सब्जी खाना पसंद नहीं करता है तो इस तरीके से आप उन्हें भरपूर मात्रा में सब्जियां खिला सकते हैं और इस नाश्ते में सब्जियों का इतना पता भी नहीं चलता है। तो जो भी सब्जियां खाना पसंद नहीं करता वो भी इसे बड़े चाव से खाएगा। तो उपमा और सेवई वगैरह से यदि आप बोर हो गए हैं तो ये नए तरीके का नाश्ता आपको बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि हम इसमें काफ़ी सारी सब्जियों का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ओवरऑल ये नाश्ता बनेगा हेल्दी भी और टेस्टी भी। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये नए तरीके का नाश्ता पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटे के बटन को दबाना भी ना भूलें। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसके अंदर डालेंगे एक कप सूजी, या आप कटोरी को देखें तो ये एक कटोरी मैंने सूजी लिया है और इसी कटोरी को मापकर हम लेंगे सेवई। तो मैं यहाँ पर बिना रोस्ट की हुई सेवई का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो रोस्ट की हुई सेवई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब आधा कप इसमें दही डालेंगे। ध्यान रखिए ताज़ा दही का इस्तेमाल करें ताकि नाश्ते का टेस्ट अच्छा आए। अब जिस कटोरी से मैंने दही लिया था उसी कटोरी को मापकर मैंने इसमें पानी डाल दिया है। साथ ही ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ इसके अंदर ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अभी ये जो बैटर है वो काफ़ी पतला है और जब हम इसे रेस्ट देंगे तो ये फूलकर काफ़ी अच्छे से सेट हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा पानी भी इसमें ना डालें ताकि बैटर आगे लूज़ ना हो। तो इसे हम कवर करके रख देते हैं 20 मिनट के लिए। जब इस बैटर को 20 मिनट हो जाएंगे तब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें मैंने पानी डाल दिया है और एक स्टैंड लगा दिया है। इसके ऊपर हम मोल्ड रखेंगे। मैं यहाँ पर कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो स्टीमर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर पानी गर्म हो गया है और चलिए अब बैटर चेक कर लेते हैं। तो बैटर को हमने 20 मिनट रखा है, जिससे सूजी है वो अच्छे से फूल गई है, सॉफ्ट हो गई है। तो बैटर भी पहले की अपेक्षा थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो इससे ज़्यादा गाढ़ा बैटर भी हमें नहीं रखना है और इससे ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। तो चलिए अब इसमें हम सब्जियां ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज मैं ले रही हूँ। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। आधा कप बारीक कटी हुई बीन्स लेंगे, साथ ही लेंगे दो गाजर, छोटी साइज़ की गाजर मैंने ली है और इसे भी बारीक काट कर ही लेंगे ताकि सारी सब्जियां हैं वो स्टीमर में अच्छे से पक जाएं, कोई भी कच्ची ना रहे। और एक शिमला मिर्च भी मैंने बारीक काट कर ले ली है। अब डालेंगे इसके अंदर एक छोटा चम्मच अदरक का पेस्ट, साथ ही डालेंगे एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच मैं इसमें रेड चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। डालेंगे इसमें खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और जो नाश्ता है वो अच्छा सॉफ्ट रहे इसके लिए इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और बस अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों को।
यहाँ पर मैंने जितनी भी तरह की सब्जियों का इस्तेमाल किया है, उनमें से यदि आपको कोई सब्ज़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, या अवेलेबल नहीं है तब भी उसे स्किप किया जा सकता है, या और कोई सब्ज़ी आपको पसंद हो तो उसको भी डाला जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए बैटर काफ़ी गाढ़ा है और इसी तरह का बैटर हमें रखना है, इसे ज़्यादा लूज़ नहीं करना है। अब जो नाश्ता है वो अच्छा सॉफ्ट रहे और फूले, उसके लिए हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा यानी खाने वाला सोडा। तो एक चौथाई छोटा चम्मच ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसके ऊपर हम थोड़ा पानी डाल लेते हैं ताकि सोडा अच्छे से मिक्स हो जाए इसके अंदर। तो सोडा भी अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो सोडा हमेशा लास्ट में ही डालेंगे। और अब देखिए बैटर हमारा तैयार है और अब हम एक मोल्ड लेंगे। इसे पहले हम तेल से ग्रीस कर लेते हैं ताकि जब हम उस नाश्ते को डीमोल्ड करें तब वो इजीली डीमोल्ड हो जाए और ये मोल्ड के चिपकेगा नहीं यदि हम इस तरह से इस पर तेल लगा लेते हैं। तो तेल हमने लगा लिया है। अब जो बैटर हमने तैयार किया है वो इस मोल्ड में डालेंगे और इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं केक टिन का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन यदि आपके पास कोई चौड़ी थाली है तो उस थाली का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं, या स्टीमर प्लेट है तो उस स्टीमर प्लेट में भी आप इस बैटर को सेट करके इसे स्टीम कर सकते हैं। तो अच्छे से हमने बैटर को सेट कर लिया है। इसे एक बार ऐसे टैप कर लेते हैं ताकि ये और भी अच्छे से सेट हो जाए इसके अंदर। देखिए नाश्ता अभी से कितना ज़्यादा कलरफुल लग रहा है। तो चलिए अब हम इसे कर लेते हैं स्टीम। कढ़ाई में हमने पहले ही पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था, तो पानी में अच्छा उबाल बना हुआ है। और अब मीडियम फ्लेम पर हम कढ़ाई को कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए इसे स्टीम करेंगे। तो 20 मिनट हो जाएँगे तब हम कढ़ाई का ढक्कन हटाएँगे और इसे एक टूथपिक की सहायता से चेक कर लेंगे। यदि टूथपिक क्लीन आ रही है यानी नाश्ता अच्छे से पक चुका है, और यदि क्लीन नहीं आ रही है तो इस नाश्ते को आप 5-10 मिनट और पका सकते हैं। तो अच्छे से ये पक चुका है, बाहर निकाल कर इसे हमने थोड़ा ठंडा कर लिया है। और अब पहले एक चाकू की सहायता से इसकी जो कॉर्नर है उसे हम हटा लेते हैं ताकि इसे ईजीली निकाला जा सके। फ्रेंड्स, आप इसे पहले थोड़ा ठंडा होने दें और ठंडा होने के बाद ही डिमोल्ड करें, क्योंकि यदि गर्म रहा तो ये हो सकता है कि अच्छे से ना निकल पाए। तो थोड़ा ठंडा होने पर इसे ऐसे निकाल लें। तो प्लेट पर हमने इसे पलट लिया है और बहुत ही आसानी से ये निकल आया है। आप चाहें तो ऐसा का ऐसा इसे यदि सुबह में बनाना चाहते हैं तो रात को भी प्रिपेयर करके रख सकते हैं और सुबह इसमें तड़का लगा सकते हैं। इसे ऐसे भी खाया जा सकता है, लेकिन इस पर तड़का लगाएंगे तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। तो तड़का लगाने के लिए एक पैन के अंदर हम 2 से 3 चम्मच तेल गरम कर लेंगे और जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसके अंदर डालेंगे एक छोटा चम्मच राई या फिर सरसों। सरसों को थोड़ा चटकने देते हैं और जैसे ही सरसों थोड़ी पक जाए हम इसके अंदर डालेंगे तिल। तो एक छोटा चम्मच मैं सफ़ेद तिल का इस्तेमाल कर रही हूँ, इससे नाश्ते का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही 10 से 12 डालेंगे करी पत्ता और इस तड़के को हम थोड़ी देर पका लेते हैं। आप चाहें तो इस तड़के में आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग जीरा या हींग वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। और हरी मिर्च मैंने क्योंकि उसी में डाल दी थी बैटर में ही, तब मैं हरी मिर्च इसमें नहीं डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें स्लिट की भी हरी मिर्च डाल सकते हैं। और जैसे ही तड़का पक जाएगा, हमने ये जो नमकीन वेजिटेबल केक बनाए हैं वो पैन में डालेंगे। इसे थोड़ी देर ऐसे हिला लेते हैं ताकि जो तड़का हमने तैयार किया है वो इस पर अच्छे से कोट हो जाए और नीचे से पाँच छः मिनट के लिए इसे पका लेते हैं। आप यदि इसे ज़्यादा क्रिस्पी करना चाहते हैं तो और ज़्यादा देर पका सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा क्रिस्पी रखूँगी, लेकिन ये सॉफ्ट रहे उतना ही इसे पकाऊँगी ताकि तड़के का अच्छे से फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। तो बस पलट कर हम नीचे से भी इसे पका लेते हैं। और यहाँ पर मैंने इसे ऐसे ही मतलब तड़के में डालकर पका लिया है, लेकिन आप चाहें तो पहले इसके पीसेस कट कर सकते हैं और फिर इसे तड़के में पका सकते हैं। और ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा कलरफुल और टेस्टी लग रहा है देखने में भी, और यकीन मानिए फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ये हमारा कलरफुल हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। तो चलिए अब इसे मैं आपको काट करके दिखाती हूँ। तो बहुत ही आराम से ये कट जाएगा, एकदम केक की तरह बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है और बिल्कुल भी ये ड्राई नहीं है। अच्छा परफेक्ट बैटर हमने बनाकर तैयार किया है, तो उससे सब्जियां भी अंदर अच्छे से पक चुकी हैं और ये बहुत ही अच्छा सॉफ्ट भी बना है। तो इसे मैं इस तरह से काट लेती हूँ। ये नाश्ता ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन आप चाहें तो इसे टोमेटो केचप या फिर हरे धनिए की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, तो उनके साथ भी इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही कमाल का लगता है। तो चलिए हम एक पीस निकाल कर देख लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार हुआ है ना, बहुत ही ज़्यादा कलरफुल, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी, और बनाने में भी कितना ज़्यादा आसान। तो यदि आप भी सूजी का उपमा वगैरह खाकर बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी ट्राई करनी तो बनती है। और ये देखिए दोस्तों इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, जैसे ही आप खाएंगे आपके मुंह में ही घुल जाएगा। तो प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और कैसे बनी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपकी फीडबैक का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।